Bhilwara में महाकर्फ्यू के दूसरे दिन जहां एक मरीज की रिपोर्ट पॉजिटिव आने से मरीजों की संख्या सत्ताईस हो गई है, तो वहीं कई मरीजों की रिपोर्ट नेगेटिव आने के बाद प्रशासन ने राहत की सांस ली है। बता दें कि कल सत्रह मरीजों में से नौ को डिस्चार्ज किया गया था और आज चार और मरीजों को डिस्चार्ज किया गया है। वहीं महाकर्फ्यू के दूसरे दिन भी लोग अपने घरों में ही रहे। वहीं पुलिस प्रशासन भी इस दौरान पूरी मुस्तैदी के साथ डटा रहा। मेडिकल कॉलेज के प्राचार्य डॉक्टर राजन नंदा ने कहा कि अभी तक तबलीगी समाज के तैंतीस व्यक्ति सामने आए हैं जिनकी कोरोना रिपोर्ट नेगेटिव आई है। इसके साथ ही आज एक कोरोना पॉजिटिव मरीज की रायला में पुष्टि हुई है।
तबलीगी जमात के Bhilwara के तैंतीस आदमियों के सैंपल हुए हैं और अभी तक जितनी भी रिपोर्ट आई है सभी नेगेटिव है, तैंतीस के तैंतीस नेगेटिव है।
जी सर। तो अभी क्या इनको क्वारंटाइन में रखा गया है या?
होम आइसोलेशन में रहेंगे।
अच्छा सर।
आज की एक पॉजिटिव केस आया है और उसका भी संबंध ये प्राइवेट हॉस्पिटल से है, उसका भी संबंध उन्हीं की ओ पी डी में या किसी के साथ में उनके जो दिखाने वाले हैं उनके साथ में कॉन्टैक्ट हिस्ट्री में आया है, तो उसी वजह से पॉजिटिव आया है।
जी सर।
मेरी सारी Bhilwara की पब्लिक से हाथ जोड़ के अपील है कि जहाँ तक हो सके घरों से बाहर नहीं निकलें।
Bhilwara में आज कर्फ्यू का सोलहवां दिन है और महा कर्फ्यू का दूसरा दिन है। Bhilwara के लिए अच्छी बात यह नहीं रही है क्योंकि पाँच दिन बाद फिर एक कोरोना पॉजिटिव सामने आया है। ये कोरोना पॉजिटिव उसी निजी चिकित्सालय से संबंधित है। एक चौबीस वर्षीय महिला रायला निवासी जो कुछ हफ्ते पहले ही उस हॉस्पिटल में दिखाने गई थी। स्क्रीनिंग के दौरान ये संदिग्ध पाई गई, जिनका सैंपल लिया गया और आज इसकी पुष्टि हुई और उन्हें आइसोलेशन वार्ड में भर्ती किया गया। वहीं हम अगर व्यवस्थाओं की बात करें तो तीन हजार जवानों ने, जिसमें होमगार्ड के जवान हैं, आर एस सी के हैं, पुलिस के जवानों ने मोर्चा संभाल रखा है, पूरी व्यवस्था चाक चौबंद कर रखी है। हम आज देखें तो दूसरे दिन जो पूरे शहर में सन्नाटा पसरा हुआ है, कॉलोनी और शहरों को बैरिकेड से बंद किया हुआ है, पूरा शहर शांति से कर्फ्यू चल रहा है। और हम अगर ये बात करते हैं कि इस कर्फ्यू के दौरान स्वयं अवेयरनेस भी सामने आई है, लोग बाग अपने घरों में बंद हैं, स्वयं की और अपने परिवार को स्वस्थ रखने के लिए अपने घरों में बंद हैं। कलेक्टर राजेंद्र भट्ट ने खाद्य सामग्री के वितरण के लिए उपभोक्ता भंडार को नियुक्त किया हुआ है, जिससे वह हर वार्डों में जा जाके खाद्य सामग्री वितरण कर रही है। वहीं हम दवाइयों की और दूध की बात करें तो होम डिलीवरी की व्यवस्था है। वहीं एस पी Bhilwara हरेंद्र महावर ने कहा है कि लॉ एंड ऑर्डर अगर बिगड़ता हुआ दिखता है तो हम सेना को भी बुला सकते हैं। इसी तरह हम देखते हैं कोरोना संक्रमण चेन को प्रशासन और आमजन कितने दिनों में तोड़ पाता है। कैमरा पर्सन गोविंद पाइक के साथ Yogesh Sharma, A one T V Bhilwara.